का भूआ को कि प्छले क्लास में आपको यह आदर ही मेप्तेरा हीमी kे दो सबादर है एक ऑडे अध कि आदर होमोंफ सबादर है do machines में है यह फेमली कीटे अधार की में जो है मस्टर्ड एफिर जो सर्सों में माहू लगता है वो कीटाते हैं अब इसके करेक्टर एफी डिडेई के कि यह माहू जो है सूच मुलायम होते हैं जिनका रंग हलका हारा पीला भी होता है भूरा अथवा काला होता है ठीक है नमबर दूसरा सिर जो है हाइपोगन्थस अर्थाद अधोन मुखी होता है और यह वच्छ से जुड़ा रहता है तीसरा पॉइंट है दो जोरी सहुतनेथ होते हैं और तीन ओसली होती है यह पंखीन भी होते हैं अब बीना पंख वाले भी होते हैं ठीक है तरसाई दो खंडी होती है जिन पर एक जोरी नक होते हैं क्लाप आए जाते हैं अगला पॉइंक है उदर पांच से चे खंडों में भी भाजित होता है और तरी यह उदर के जो है पांचवीं सहतं हखन्ड में जो है प्लोग ससाथे हैं जिनके ट्वाल furniture-प्त मों का सिक्रीशन होता है उदर के पाचवे या छथवे खन्द में घृता कि उदर के नववे खन्द पर जो है इनका इनस इस्ठित होता है और इनस से जो है होनी डीम्मद स्राव निकलता है जिसके जिससे जो है जो जिसा होनी मद्मक्खियां और चीतियां है यह उनके उसको जो बीष्टा निकलती है उसको खाने के लिए यह आकर्शित होते हैं जिससे अनकीत जो है माहूं को नहीं खापाते हैं इनके उससर्जन के लिए इन्की सर्जन में माईल पिर्येनल काई नहीं होती हैं जबकी और उससरजन का मुक्षूप से माईल पिर्येनल काई नहीं होता है। लेकिन एफिड में यह जो है माहिर पी गेनरल इकाई नहीं होती है इनकी जगह एक मत्सब उसरजन के लिए फिल्टर चेंबर लगा होता है इस यह हुए मुख मुख जो है करेक्टर इसमें जैसा कि मैंने भी बताया मस्टर एफिड लाइफ आफ इस एरीजमी इसका साइंटि दूसरी फेमिली है एली यूरो डिडेई इसमें आता है सुगर केन हुआइट फ्लाई आदास गर्मना की सफेद मक्खी आती है यह पहला पॉइंट है इसके करेक्टर है सूच में आतार के जीट होते हैं जिनकी लंबाई लगबाद एक से तीन मिलिमीटर होती है इनकी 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 इनकीटों का पूरा सरी जो है संपूर्ण सरी मोम से धाका रहता है सिर जो है हाइपोगाइंथस अधार अधोन मुखी होता है पार्स सतह पर जो है एक जोरी कमपाउंड आई इनकी जो होती है किदिनी सेव्ड की होती है जैसा किदिनी मनुस्तों में पाई जाती है ब्रक्का कार होती है और दो ओसली होती है तार्सस दो खंडी होता है जिनके बीच में दो कला होते है और नीचे पैड या पलविलाई गदियां पाई जाती है इस इस फेमिली में जो है कम्प्लीट मेतामार्फोसिस होती है क्योंकि आई आइसो तेरा आडर में इनकम्प्लीट मेतामार्फोसिस होती है सिर्फ इस में जो है कम्प्लीट मेतामार्फोसिस होती है अर्थाद एग एग के बाद निम्फ निम्फ के बाद प्यूपा प्यूपा से एडल्ट बनता सिर्फ इसी एक फेमिली में जो है कम्प्लीट मेतामा होती है अर्थार निम्फ जो है प्यूपा में बदलता है प्यूपा से फिर एडल्ट में बनता है अगली फेमली है कॉक्सी डेई इसमें आता है मैंगो मिली बग हिन्दी में कहते हैं आम का फद का ड्रोशिचा मैंजी फिरेई ये साइंटिफिक नेम है अब आए करेक्टर में मैंगो मिली बग ये जो है कीड पौधों में ये जोंड की रूप में दिखाई देते हैं ये छोटे होते हैं अंदाकार होते हैं कोमल तथा मोम से धके रहते हैं एंटनी साथ से आठ खंडों में विवाजित देती है और जो टाइप से इसकी होल्ड मतलब चक्कराकार एंटनी पाई जाती है इसमें इनका जो लैबियम होता है इनका लैबियम को रोश्कर कहते हैं जो चोच के रूम में रुपांतिस रहता है लैबियम क्या है पार्स आप माउच पार्स है भाग है मादा पंख रहित होती है, गोलाकार या चप्ती होती है, जबकि मेल जो है पंख धारी भी होते हैं, पंख हीन भी होते हैं, लेक्स छोटे होते हैं, अटारसस एक खंडों में विवाजित होता है, इन कीटों में थोरेक्स पर वच्छ पर दो जोरी श्वसन छित्र पाए जाते हैं, लेकिन अब्डामेल उदर में नहीं पाए जाते हैं, मेल के जो नर होता है, उसमें माउट पास नहीं होते हैं, और ये कोई हान नहीं पहुचाता है, सिर्फ जो है जो फिमेल होती है, वो हान पहुँचाती है इसमें आता है मंगो मिली बर सी का डी अध्वा जैसी इसमें तीन कीट आते हैं मंगो लीफ ओपारे ताहरा पैदी लीफ ओपारे इसमें वगता है त्टीक है यह कीट सूछम और बेलनाकार आकरत में होती है इंटनी जो पाई जाती है सीटेशियस सूका कार पाई जाती है और आजखंडी होती है सिरी चवरा होता है और त्रिभुजाकार होता है कंपाउंड राई सयुक्तिनेट बरे होते हैं अग दो उपनेत पाई जाते हैं अधिली जोरी पंक रंगीन तथा चमकीले एवं पिछली जोरी पंक जो है जिली डार होते हैं अधिक है उदान जैसे मैंने भी आपको बता है मंगो लीफाफर पैडी लीफाफर और काटन जैसी अगली फिम्री है लोफो पिडेई इसमें यह भी गरने में लगता है सुगर केन लीफाफर इसको करते हैं पाइडीला के नाम से हैं ठीक है पहला मोस्ट इंपार्टन अधिक है